और उसके बाद राजा जनक जी ने निवंतर भेजा महराद दसरत जी बारात लेकर के आगे प्रभुष राम चंद्र जी और सीता जी की शादी का कारिक्रम होने लगा उसी पंडाल में उसी साधी के उत्सों में राम का विवा सीता के साथ लक्षमन का विवा उर्मीला के साथ भरत का विवा मंडवी के साथ और सतुरदन का विवा सुख्रित के साथ शंपन होने लगा जही दिन राम जनक पुरयाए हो देखनी आई सारी दुनिया सिता राम के भजो भला जिसमें चारों भाई भुजन करने के लिए बैठे जनक पुर की सकीयां सभी आज सीता जी के भाग्य पर बहुत प्रसंद हो रही है जेवनार करवाते वक्त तमाम तरीके के गीत जनक पुर की औरते गा रही हैं जिसे आज भी औरते जगह जगह में गाती हैं सुनाती हैं दाले भाती पर वरतरकारी हो उपरा से घियन के धारी सीता राम के भजो भला खाना पिना खाने के बाद आखिर विवाह का करक्रम शुरू हो गया राम सीता का विवाह ब्रह्म विवाह के अंतरगत किया गया और आज भी वही विवाह संपन्न करा जाता है वैसे विवाह तो आठ प्रकार के होते हैं लेकिन अपने यहां ब्रह्म विवाह का प्रशलन है अब प्रेम विवाह याने की गंधर विवाह भी काभी होने लगा है मताय वहने सोहाक के तौर पे गाती हैं कवने रंगा घोड़ावा की कवना यास्ता बारवा की कवने रंग लाग उलगाम राजा के सोहार तौर ने रंगा नीले रंग घोड़वा पे चड़ाया सवरवा हो नीले रंग लाग उलगाम राजा के सोहार और महाराज जनक जी अपने पुत्रियों का कन्यादान करने लगे तब और दे कैसे गाती हैं काप पही लोटा की काप पाही थारी काप पाही कुसावा के डर अभिजानी हत्थिवा पटोर मोरे बाबा हो की भाईली धारा मामा की जूनी हो पहनाओ सकी कंगना मंगल दिन में सामरे हैं दूले राजा मोहने मुर्यतिया पनाओ सकी कंगना मंगल दिन में पनाओ सकी कंगना इस तरह से विवाह कारकरम संपन हुआ कोबर हुआ उसके बाद रामलक्ष्वन भरस्ट्रधन अगले दिन बिदाई हुई जैसा कि आज भी होता है विवाह में बाबुल की दुमाएं लेती जाजा तुझको सुखी संसार मिले मैं के कि तुझे न यादाए ससुराल में इतना प्यार मिले बाबुल की दुमाएं लेती जाजा तुझको सुखी संसार मिले ए मंगल भानाया मंगल हारी ग्रबामु सदा साराथ अजिर अभिहारी हरी अनन्त हरी कथा अनन्त कहा ही सुना ही बहु बिधी सब संतार ओ जही मिरी हाई नात ही तमोरा करे हूं सोबे की दास प्रभुतोरा बलो सियापति राम च्यंद्र कीजे बलो ब्रिंदावन विहारी लाल कीजे